हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपका सीटेट का एग्जाम 21 जनवरी को होने जा रहा है, ऐसे में बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो अपनी तैयारी कंप्लीट कर चुके हैं, अब जो है उनको रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करनी है। बहुत से ऐसे भी बच्चे हैं जो अभी तक सीरियस नहीं थे, अब जाके एग्जाम जब सर पर पड़ा है तब जाके वो सीरियस हो रहे हैं कि 10-20 दिन बचे हम अच्छे से पढ़ लें। तो देखिए दोस्तों, अगर आपका कंप्लीट है, आपने सब कुछ देख लिया है, रिविज़न के तौर पे भी आप इस क्लास को देख सकते हैं। दूसरी बात, जिन बच्चों का अभी कुछ भी उन्होंने नहीं पढ़ा है, बिल्कुल ज़ीरो की तैयारी है, तब भी दोस्तों अगर आप इस क्लास को ले लेंगे तो आपका पूरा जो है यहाँ पे सीटेट का जो सिलेबस है, ईवीएस है, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि यहाँ वो चीज़ें मैं आपको दे रही हूँ जो आपके एग्ज़ाम में बार बार पूछी जाती हैं, रिपीट होती हैं, जिस टॉपिक से क्वेश्चन उठाए जाते हैं। पहली बात, आप क्वेश्चन तो क्वेश्चन देखेंगे, दूसरी बात आपका जो एनसीईआरटी का पेज है जहाँ से क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, आप उन एनसीईआरटी के पेज को भी सारे आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर होते जाएंगे। तो आप लोग क्लास जो है पूरा ज़रूर देखिएगा। और इससे पहले की क्लास 3 जा चुकी है, जिन अभ्यर्थियों ने, जिन बच्चों ने नहीं देखा, आप लोग जा कर के देख सकते हैं। Wisdom Master चैनल पर आप विजिट करेंगे तो वीडियोस में जब जाएंगे तो वहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको सभी सीरियल वाइज जो है क्लास मिल जाएगी। साथ ही यहाँ पे मैं उसकी लिंक भी पिन कर दूंगी, आप लोग चाहें तो वहाँ से डायरेक्ट देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। स्लाथ अपने पूरे जीवन में कितने पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं? ऑप्शन ए है 6, बी है 8, सी है 10, डी है 12। तो स्लाथ जो है अपने पूरे जीवन काल में कितने पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं? तो ये 8 पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये आप देख भी पा रहे होंगे, इसका जो पूरा डिटेल है मैंने दिया भी है, और यहाँ पे आप चाहें तो पूरा पढ़ सकते हैं। एक बार मैं इसको फिर से बता दे रही हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सीटेट यहाँ से, यहाँ ये कहिए सीटेट का जो है फेवरेट टॉपिक है, हमेशा जो है क्वेश्चन यहाँ से उठाए जाते हैं। ये जो है असलात है आपका, ये भालू जैसा है, भालू जैसा, भालू है, है नहीं बट भालू जैसा दिखता है। और ये जो है करीब 17 घंटे पेड़ों से उल्टा लटक कर सोता है। जिस पेड़ पर रहता है वो वह उसी पेड़ की पत्ती खाकर ही पलता है, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब भी अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं। लगभग जो है ये 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में जो है मुश्किल से 8 पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं और इनका जो जीवन काल होता है वो 40 वर्ष का होता है। ठीक है, ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। तो असलात से रिलेटेड आपका इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, इससे आगे पॉइंट नहीं जाएगा। आपसे सीधा सीधा भी पूछ सकता है क्वेश्चन और इस तरह से भी पूछ सकता है। आपको क्वेश्चन दे, दे देगा कि सलाद, इसमें से कौन सी सलाद की विशेषता है या फिर नहीं है। तो नहीं है देगा तो सिर्फ एक क्वेश्चन निगेटिव दे देगा, 3 आपका इसी में से दे देगा। अगर है देगा तो इसमें से एक देगा, 3 आपका निगेटिव दे देगा। तो आपको ये पूरी जानकारी होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन जो आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, गाय एक दिन में कितने घंटे सोती है? गाय जो है एक दिन में कितने घंटे सोती है, अजगर कितने घंटे सोता है, बिल्ली कितने घंटे सोती है, इस तरह के क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है। गाय जो है एक दिन में 2 घंटे, 4 घंटे, 6 घंटे या फिर 12 घंटे। तो देखिए यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा।
गाय जो है एक दिन में ये सिर्फ चार घंटे सोती है, गाय की बात करें तो। बिल्ली की बात करें दोस्तों तो बिल्ली जो है बारह घंटे एक दिन में सोती है। और अगर हम यही जिराफ की बात करें तो जिराफ जो है एक दिन में दो घंटे सिर्फ सोता है, बहुत कम सोता है जिराफ। और अगर जो है हम यही अजगर की बात करें तो अजगर एक दिन में अट्ठारह घंटे सोता है। तो आप इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। गाय की बात पूछे तो चार घंटे, और वहीं जो है बिल्ली की बात करें बारह घंटे, और जिराफ की बात करें दो घंटे, और अजगर की बात करें तो अट्ठारह घंटे आपका कंप्लीट होगा। अब इसका आंसर कौन सा करेक्ट है ये आपको देखना है। तो इसका करेक्ट जो आंसर है, गाय एक दिन में कितने घंटे सोती है तो वो चार घंटे सोती है, इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए उसी से आ गया, अजगर एक दिन में कितने घंटे सोता है? जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया, छः घंटे या फिर बारह घंटे या फिर अट्ठारह घंटे या फिर जो है यहाँ पे बाईस घंटे। अजगर के बारे में मैंने बताया ना कि ये जो है अट्ठारह घंटे सोता है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। आप लोग अपने भी आंसर करते चलिए। जिराफ एक दिन में कितने घंटे सोता है? ऑप्शन ए है दो, बी फोर, सी छः घंटे, डी आठ, सॉरी बारह घंटे। तो जिराफ का मैंने कितना बताया आपको, जिराफ जो है बहुत कम सोता है, सिर्फ दो घंटे ही सोता है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। बिल्ली एक दिन में कितने घंटे सोती है? ऑप्शन ए है दो, बी चार, सी छः, डी बारह। बिल्ली जो है कितने घंटे सोती है? तो ये बारह घंटे टोटल सोती है। ये दोस्तों मैं अपने से नहीं बता रही हूँ, ये एनसीईआरटी में आपका पूरा दिया गया है और यहाँ से क्वेश्चन उठाए भी गए हैं। अब आप लोग यहाँ पे एनसीईआरटी के पेज देख सकते हैं। ये आपका देखिए असलात का आपने क्वेश्चन देखा ना, असलात में भी देखिए ये दिया गया है पूरा, और इसमें जो चौबीस घंटे पूरा टोटल दिया गया है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक चौबीस घंटे आपका दिया गया है। अब ये डिवाइड है, इसमें देख सकते हैं ये छः घंटे आपका है, यहाँ से यहाँ तक छः घंटे, यानी इसमें जो दिया गया है ये दो घंटे आपका, फिर ये दो दो घंटे का है, तो दो दो चार दो छः घंटे हुआ ना, यहाँ पे छः घंटे, ये आपके बारह घंटे, ये अट्ठारह घंटे। अब यहाँ पे आप जो है अलग अलग सबका देख सकते हैं। ये तो असलात का आपका बताया गया था। गाय का देख पा रहे होंगे, जैसा कि ये आपका टोटल कितना था, यहाँ पे आपका छः घंटे था, यहाँ पे बारह था, यहाँ पे अट्ठारह था, यहाँ पे चौबीस था। तो गाय का जो ये डार्क सर्किल दिया गया है ये गाय के सोने का टाइम बताया गया है। तो दो दो चार, गाय जो है चार घंटे सोती है। अजगर की बात करें तो ये जो है अठारह घंटा आप काउंट कर पा रहे होंगे, यहाँ पे बारह और ये ये छः बारह छः अट्ठारह, अठारह घंटे जो है अजगर के सोने की टाइम है। जिराफ की बात करें तो इसकी दो घंटे है और बिल्ली की बात करें तो सीधा सीधा बारह घंटे है। तो ये इसका डिटेल आपने एनसीईआरटी बुक में देख लिया। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बाघ अंधेरे में हमसे कितना गुना बेहतर देख सकते हैं। बाघ की बात की गई है कि बाघ जो है ये अंधेरे में हमसे कितना गुना बेहतर देख सकते हैं, दो गुना, चार गुना, छः गुना या फिर आठ गुना। बाघ जो अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकते हैं, तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बाज, चील और गिद्ध की बात आए तो चार हो जाएगा, चार गुना। ये क्वेश्चन दोनों में से आपको एक जरूर देखने को मिलेगा, बाघ या फिर चील, गिद्ध और बाज से रिलेटेड, तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा।
अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो दिया गया है, बाघ का गुर्राना कितने किलोमीटर तक सुना जा सकता है? ऑप्शन ए में दिया गया है दो किलोमीटर, बी में है तीन किलोमीटर, सी है चार किलोमीटर, डी है पाँच किलोमीटर। तो बाघ का गुर्राना जो है तीन किलोमीटर तक सुना जा सकता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अभी जो हम हम लोग एनसीईआरटी का पेज देखेंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एनसीईआरटी का पेज है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है। कितना गुना? छः गुना। और चील बाज गिद्ध की बात करें तो वहाँ चार गुना जो है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इससे रिलेटेड और पॉइंट्स। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में अलग अलग आवाज़ और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज़, कभी कराना तो कभी गुर्राना। बाघ का गुर्राना जो है तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। कितना? तीन km। बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार की झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। तो ये था बाघ से रिलेटेड अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे। साथ ही दोस्तों जितने भी बच्चे आप लोग इस क्लास को देख रहे हैं, आप लोग प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। सभी जगह, हर जगह आप लोग जहाँ जहाँ आपका कॉन्टेक्ट हो आप लोग कर सकते हैं। Jim Corbett national park Bharat के किस राज्य में है? ऑप्शन ए उत्तराखंड, बी है झारखंड, सी राजस्थान, डी है उत्तर प्रदेश। दोस्तों देखिए इस तरह के नेशनल पार्क से रिलेटेड अगर क्वेश्चन हम देखें तो पहले जो है जब ऑनलाइन दो एग्जाम हुआ है आपका, उससे पहले नहीं पूछे जाते थे, मगर ऑनलाइन एग्जाम जब से स्टार्ट हुआ है तो आपको नए नए क्वेश्चन जो एनसीईआरटी के ही टॉपिक है, ये ऐसा नहीं है अलग से इंक्लूड किया गया एनसीईआरटी के ही है, बट वो उस टाइम नहीं पूछे जाते थे, वहाँ से क्वेश्चन नहीं उठाता था। लेकिन जब से ऑनलाइन आपका तेईस चौबीस शिफ्टों में एग्जाम होने लगा, उसमें अब तेईस चौबीस शिफ्टों में एग्जाम हो रहा है तो हर पेपर तो नया नया बनाना था, नए नए क्वेश्चन देने थे, तो उन्होंने हर जगह से टच किया था उस क्वेश्चन को। तो यहाँ पे आप लोग इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये ऑनलाइन एग्जाम में आपसे पूछे गए हैं। Jim Corbett national park Bharat के किस राज्य में है? तो उत्तराखंड, झारखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो यह है जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है ये उत्तराखंड में है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अब यही घाना नेशनल पार्क जो है भारत के किस राज्य में है? तो ये जो है उत्तराखंड, झारखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो घाना नेशनल पार्क जो है दोस्तों ये है आपका राजस्थान में। अब यहाँ पे आप लोग एनसीईआरटी का पेज देख पा रहे होंगे। हमारे देश में बाघ और अन्य कई जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने पर का खतरा है। हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कार्बेट नेशनल पार्क, कहाँ का? उत्तराखंड का। राजस्थान के भरतपुर जिले में घाना नेशनल पार्क, जो कि आपने क्वेश्चन देखा, इन जंगली इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो आपका अगर जिम कार्बेट पूछे तो वो आपका उत्तराखंड हो जाएगा और घाना पूछे तो राजस्थान हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन से सांप जहरीले होते हैं? इनमें से कौन से सांप जहरीले होते हैं? नाग है, करेत, अफाई या फिर उपरोक्त सभी। तो नाग भी होता है, करेत भी होता है, अफाई भी होता है। तो डी जो है उपरोक्त सभी, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पे आप लोग एनसीईआरटी का पेज देख सकते हैं। क्या तुम जानते हो?
हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में से केवल चार तरह के सांप ही जहरीले होते हैं। नाग, करेत, दुबे दुबैया और अफाई, ये चारों आप लोग याद रखिएगा। ऐसा हो सकता है कि इसमें से आपसे पूछते कि इनमें से कौन से सांप जो है जहरीले नहीं होते हैं। मान लीजिए तीन इसमें से दे देगा, एक अदर कोई दे देगा, तो आपको पता रहेगा कि नाग, करेत, दुबैया, अफाई चार जहरीले होते हैं, तो जो अदर वाला रहेगा आप उसे सही करके आएंगे। तो इन चारों को आप लोग ध्यान दीजिएगा, नाग, करेत, दुबैया और अफाई, ये जो है चार जहरीले सांप हैं। और सांप जब किसी को काटता है तो उसको दो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। किससे? दो खोखले जहर वाले दांतों से। इस जहर से बचने के एक ही उपाय है, जिस व्यक्ति को सांप ने काटा उसे तुरंत जहर के असर को खत्म करने वाली दवाई सीरम दी जाती है। सीरम, ठीक है। यह सीरम सांप के जहर से ही बनाया जाता है और सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर मिलता है। ये जो सीरम है वो किससे बनाया जाता है? वो सांप के जहर से ही बनाया जाता है सीरम को, ठीक है। तो ये था आपका नाग, दुबैया, करैत, अफाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से निपेंथिस पौधा कहाँ पाया जाता है? दोस्तों आप लोग क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर पे ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि मैंने टेन टेन क्वेश्चन का इस तरह से सेट किया था, तो आप लोग इसको क्वेश्चन नंबर पे मत जाइएगा, आप लोग क्वेश्चन देखिए। निम्नलिखित में से निपेंथिस पौधा कहाँ पाया जाता है? Australia, B Indonesia, C Bharat के मेघालय, डी उपरोक्त सभी। ये भी सीटेट का फेवरेट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, भारत के मेघालय में ये जो निपेंथिस पौधा है वो पाया जाता है। तो उपरोक्त डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब यहाँ पे देख सकते हैं निपेंथिस शिकारी पौधा जो है ये आप देख सकते हैं इसका किस तरह का ये होता है। इसके ऊपर जो है जो पत्ती से एक तरह का जो उसका ढक्कन बना होता है, जो उसको ढक देता है, जो कीड़े मकोड़े उसमें जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं, इसका भी दोस्तों एक एक वर्ड जो है आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे भी आप गलती करके आ जाएंगे। आपने देखा है कि ये तो शिकारी पौधा निपेंथिस है, कहाँ पाया जाता है ये आपको पता है, लेकिन इसके बारे में जो इसके डिटेल हैं इससे क्वेश्चन उठा देता है, जो ऑप्शन देगा उसमें इसी में से देगा। तो जो चूहों, मेढकों, कीड़ों मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। अब यहाँ पे बड़े जीव कर देगा, बस छोटा सा ये छोटे जो है हटा के बड़ा कर देगा, तो आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये क्या करता है, कीड़े मकोड़े, चूहे, मेढकों और छोटे जीवों का शिकार करता है। इनमें से निपेंथिस सबसे ज़्यादा मशहूर है। यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। अब इस तरह से आपसे क्वेश्चन उठाएगा कि ये भारत के किस राज्य में पाया जाता है, तो भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। इसके आकार लंबे घड़े जैसा होता है, इसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है, जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। घड़े से घड़े से जो है खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े खींचे चले आते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते। देखो ये पौधे भी शिकार करते हैं और ये भी कितनी चतुराई से। तो आपने देख लिया शिकारी पौधे निपेंथिस का पूरा डिटेल, और यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों उठाए जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपका। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, मिर्ची हमारे यहाँ कहाँ से आई? ये तो बहुत बार पूछा जा चुका है आपसे। ऑप्शन ए में दिया गया है दक्षिण America, B Africa, C Europe, D है भारत। तो मिर्ची हमारे यहाँ कहाँ से आई है? ये आई है दक्षिण अमेरिका से, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, भिंडी और काफ़ी हमारे यहाँ कहाँ से आए हैं? दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप या फिर भारत से? तो भिंडी और काफ़ी जो है हमारे यहाँ ये जो आए हैं अफ्रीका से आए हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन हमारे यहाँ कहाँ से आई है? सोयाबीन जो है दोस्तों दक्षिण अमेरिका या फिर अफ्रीका, यूरोप, चीन। चीन से जो है सोयाबीन आई है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब ये आप देख सकते हैं एनसीईआरटी का पूरा पेज है और यहाँ पे एक पोएम है जिसमें सब कुछ दिया गया है कि कौन कहाँ से आया है। इसका देख पा रहे होंगे, जानना चाहते हो कौन कहाँ से आया, आलू मिर्ची चाय जी। ठीक है, आप यहाँ पे जो भी चीज़ें आपसे पूछें, चाहे मिर्च पूछे या फिर आलू गोभी मटर जो भी है, जो भी चीज़ें, सोयाबीन है, कुछ भी पूछेगा तो आप यहाँ से कर लेंगे, कॉफ़ी के बारे में, चाय के बारे में। तो ये पूरा जो है इसमें पूरा डिटेल आप देख सकते हैं। आलू मिर्ची चाय जी कौन कहाँ से आए जी, सात समुंदर पार से, दुनिया के बाजार से, व्यापार से, उपहार से, जंग लड़ाई मार से, हर रास्ते से आए जी आलू मिर्ची चाय जी। अभी यहाँ तक आपका कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं दिखा होगा, अब आगे आप लोग यहाँ पे देखिएगा। यहाँ पे दक्षिण अमेरिकी मिर्ची रानी मसालों की है ये रानी, यहाँ पे आप देख सकते हैं दक्षिण अमेरिकी मिर्ची रानी। आपसे पूछा गया था ना मिर्ची जो है कहाँ से आई, तो ये है दक्षिण अमेरिकी मिर्ची रानी। मसालों की है पटरानी, हर रास्ते से आए जी आलू मिर्ची चाय जी। दक्षिण अमेरिकी मिर्ची रानी मसालों की है पटरानी, मूंगफली आलू अमरूद धूम मचाते करते उछल कूद, सात टमाटर आए जी आलू मिर्ची चाय जी। तो दक्षिण अमेरिका से अगर आप याद रखें तो मिर्ची रानी और मूंगफली आलू अमरूद, यहाँ से टमाटर आलू मिर्च चाय, सॉरी टमाटर सात टमाटर आए जी आलू मिर्ची चाय। यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो हैं देखिए दक्षिण अमेरिका से जो है मिर्ची मूंगफली आलू अमरूद धूम मचाते करते उछल कूद सात टमाटर आए जी। तो सात टमाटर की बात करें अगर टमाटर अमरूद आलू मूंगफली दक्षिण अमेरिका और मिर्ची ये जो है कहाँ से आए, दक्षिण अमेरिका से। तो ये आपका इतना कंफर्म हो गया, ठीक है। अब भिंडी है अफ्रीका की भूरी भूरी काफ़ी भी, अगर अफ्रीका की बात आए तो यहाँ से भिंडी और कॉफ़ी जो है कहाँ से आए, अफ्रीका से। अगला जो है यहाँ पे देख सकते हैं नक्शे में यूरोप की दर, वहाँ से आए गोभी मटर। यूरोप की दर, यूरोप की बात करें तो यहाँ से गोभी मटर आया हुआ है। चाय असम की बाई जी आलू मिर्ची चाय जी, चाय कहाँ से, असम से, अपने राज्य से, आलू मिर्ची चाय जी। अब यहाँ पे चली चीन से सोयाबीन, सोयाबीन को पूछा गया था ना सोयाबीन कहाँ से, तो ये चीन से है, ठीक है। चली चीन से सोयाबीन, पहुंची अमेरिका बजाती बीन, घूम घाम लौटी अपने देश, उसमें गुण है कई विशेष। यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए चीन से जो है सोयाबीन चली थी और ये पहले अमेरिका जाती है, फिर वहाँ से जो है अपने देश आती है, तो चली तो वहाँ से ही थी चीन से ना, तो सोयाबीन पूछे तो वो चीन हो जाएगा। रोब जमाकर आए जी आलू मिर्ची चाय जी, घूम घाम लौटी अपने देश, उसमें है गुण कई विशेष, रोब जमाकर आए जी आलू मिर्ची चाय जी। बैगन मूली सेम करेला, आम संतरा बेर और केला, पालक परवल टिंडा मेथी है भाई बहन ये सब देशी। ये मतलब बैंगन की बात करें या फिर मूली पूछ दे, सेम पूछ दे, के, करेला पूछे, आम संतरा बेर और केला, पालक परवल टिंडा मेथी, ये सारे जो हैं ये हमारे देश के हैं, यानी ये हैं भारत के। तो इनमें से अगर कोई कुछ पूछे तो आपको भारत लगाना है, ठीक है।
भारत की प, की पैदाइश जी कौन कहाँ से आए जी, आलू मिर्ची चाय जी। आई होप कि आपका अब इससे रिलेटेड वेजिटेबल्स वगैरह ये सारी चीज़ें आपसे इनसे रिलेटेड क्वेश्चन उठाए तो आप लोग कर लेंगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? ऑप्शन ए है सुनीता विलियम, बी है नील आर्मस्ट्रांग, सी है बचेंद्री पाल, डी है इनमें से कोई नहीं। तो एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ये थी बचेंद्री पाल, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बचेंद्री पाल कितने मिनट तक दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर रही? ऑप्शन ए है बयालीस मिनट, बी है तिरालीस मिनट, सी है फोर्टी फाइव मिनट, डी है फोर्टी एट मिनट। तो बचेंद्री पाल जो है कितने मिनट तक दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर रही हैं? ये फोर्टी थ्री मिनट तक रही हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। अब जो है आप लोग यहाँ पे एनसीईआरटी का पेज देख पा रहे होंगे, इनसे रिलेटेड पूरा जो है डिटेल दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं बछेंद्री तो मानो बर्फ की चादर में ही लिपट गई। पूरी टीम के लोगों को बहुत चोटें आई। टीम के लोगों ने कुल्हाड़ी से खोद खोद कर उन पर बर्फ कटाई और उन्हें बाहर निकाला। यहाँ पे दिया गया है बछेंद्री ने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को दिन में एक बजकर के सात मिनट पर नवासी सौ मीटर ऊंचाई ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट नेपाल नाम सागरमाथा पर कदम रखा। कब? 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को दिन में सात मिनट पर एक बजकर सात मिनट पर नवासी सौ मीटर। आपसे ये पूछता है, ये भी ऊंचाई भी पूछ देता है, तो नवासी सौ मीटर एनसीईआरटी में दिया गया है, तो आप इसे ही लगाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे पूछेगा, उनके साथ उनकी टीम का एक साथी भी था। चोटी पर दो लोगों के खड़े होने की जगह ही नहीं थी और पैर फिसलते ही हजारों फुट नीचे ही गिरकर रुकते। उन्होंने बर्फ खोदकर अपनी कुल्हाड़ी को हुक की तरह गाड़ा और रस्से से अपने आप को उस हुक से बांधा। तब वे लोग खड़, वहां खड़े हो पाए। वे ठंड से कांप रही थी पर खुशी से झूम भी रही थी। उन्होंने वहां माथा टेका, तिरंगा गाड़ा और कई फोटो भी खींचे। करीब तिरालीस मिनट ये वह दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर रही। इसके साथ ही बचेंद्री पाल भारत की पहली और संसार की पांचवी ऐसी महिला बन गई जिन्होंने एवरेस्ट पर कदम रखा था। कौन? बचेंद्री पाल, भारत की पहली और अगर पूरे संसार की बात करें तो पांचवी, ठीक है। तो ये था इससे रिलेटेड पूरा डिटेल। अगला क्वेश्चन है, नील आर्मस्ट्रांग सबसे पहले चांद पर कब उतरे? ऑप्शन ए में दिया गया है 1949, बी है 1959, सी है 1969, डी है 1979। तो नील आर्मस्ट्रांग जो है सबसे पहले चांद पर 1969 में उतरे, ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। अब यहाँ पे एनसीईआरटी का पेज आप लोग देख सकते हैं। सुनीता जब पाँच साल की थी उन्होंने टीवी पर नील आर्मस्ट्रांग को चांद पर उतरते देखा। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में नील आर्मस्ट्रांग चांद पर उतरने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। छोटी सुनीता उनसे बहुत प्रभावित हुई। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? नील आर्मस्ट्रांग, नील आर्मस्ट्रांग, और कब? 1969। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो दिया गया है, पश्मीना शाल कितने स्वेटरों के बराबर गर्मी करती है? ये भी बहुत रिपीट हुआ है आपका क्वेश्चन। ए है दो, बी है तीन, सी है पाँच, डी है छः। तो पश्मीना शाल में कितने स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है? तो छः स्वेटरों के बराबर होती है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक साधारण पश्मीना शाल कितने घंटे में तैयार होती है? 150 घंटे, बी है 250 घंटे, सी है 350 घंटे और डी है 450 घंटे। तो एक साधारण पश्मीना शाल जो है ये कितने घंटे में तैयार होती है? 250 घंटे में तैयार होती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे पश्मीना से रिलेटेड जो डिटेल है पूरा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये पश्मीना शाल आपकी है। माना जाता है कि एक पश्मीना शाल छः स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है, छः स्वेटरों को, ठीक है। इतनी गर्म पर मोटी बिल्कुल नहीं। यह पश्मीना बन, बनता है पहाड़ी बाग बकरियों की एक खास नस्ल से लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रह सकती हैं। ये सर्दियों में तापमान जीरो सेंटीग्रेड से भी कम माइनस फोर जीरो डिग्री यानी माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। इतनी सर्दी से बचने के लिए बकरियों के शरीर पर बहुत ही बारीक और नरम बाल उगाते हैं जो गर्मियों में झड़ जाते हैं। ये बाल बहुत ही पतले होते हैं, इतने पतले कि बकरी के छह बाल मिलाकर तुम्हारे सिर के एक बाल की मोटाई के बराबर होंगे। इसलिए पश्मीना शालों को पश्मीना द्वारा नहीं बुना जा सकता, सॉरी इसलिए पश्मीना शालों को जो है मशीनों द्वारा नहीं बुना जा सकता। इनकी बुनाई हाथों से करने के लिए खास बुनकर होते हैं। अगर ये बुनकर 250 घंटे बुनाई करें तब जाकर एक साधारण पश्मीना शाल तैयार होती है। इतनी मेहनत सोचो, अगर डिज़ाइन वाली शाल बुननी हो तो कितने दिन लगेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें जो है छः स्वेटरों के बराबर ये जो है गर्मी देती है। 250 घंटे जो है इसकी बुनाई की जो टाइम दी गई है। इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा जो पूरा इसमें दिया गया है। अगला जो क्वेश्चन है, डल झील कहाँ पर है? ऑप्शन ए है मेघालय, बी है केरल, सी है श्रीनगर, डी है बिहार। तो डल झील कहाँ पे है दोस्तों? ये है आपका श्रीनगर में। ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे यात्री डल झील में शिकारे में घूमने का मजा उठाते हुए। ये है आपके डल झील, शिकारा एक प्रकार की नाव है। अपने सफ़र की शुरुआत पर निकलने से पहले मैंने कभी सोचा भी न था कि एक ही राज्य में मुझे इतनी तरह के घर और लोगों में रहने सहन के तरीके देखने को मिलेंगे। लेह में एक अनुभव था दुनिया की चोटी पर रहने का और श्रीनगर में अनुभव था पानी पर रहने का। इन इलाकों में भी घर भी ऐसे खास थे जहाँ वे मौसम के अनुकूल थे, ठीक है। तो ये था डल झील। हाउस बोट कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए है केरल, श्रीनगर, गुजरात, गोवा। तो हाउस बोट दोस्तों ये भी आपकी श्रीनगर में पाई जाती है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी के डोंगे कहाँ पाए जाते हैं? केरल या फिर श्रीनगर या फिर गुजरात या फिर गोवा। तो लकड़ी के डोंगे जो है ये भी श्रीनगर में पाए जाते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है, सॉरी ये आपका डिटेल दिया गया है श्रीनगर के घर एक नज़र, आप देख सकते हैं ये श्रीनगर के हाउस बोट। श्रीनगर में बाहर से आए कई टूरिस्ट हाउस बोट में रहते हैं। हाउस बोट 80 फुट तक लंबे होते हैं और बीच से इनकी चौड़ाई 8-9 फुट तक होती है। बोट की तरह बने लकड़ी के डोंगे, ये देख पा रहे होंगे लकड़ी के डोंगे पानी में तैरते रहते हैं। श्रीनगर की डल लेक और झेलम नदी में इन डोंगों में कई परिवार रहते हैं। मकान की तरह इस डोंगे में भी अलग अलग कमरे होते हैं। ये है आपका डोंगा और ये हाउस बोट आप देख पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट पर अपनी प्रसिद्ध यात्रा की वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश, बी है कर्नाटक, सी है गुजरात, डी है गोवा। तो भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट पर अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वो भारत के कहाँ पे है, किस राज्य में? गुजरात में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, अब यहाँ पे उसका पूरा डिटेल देख सकते हैं जो एनसीईआरटी में दिया गया है दांडी यात्रा से रिलेटेड। ये घटना जो है 1930 की है। आपसे पूछ सकता है दांडी यात्रा कब, आ, ये टाइमिंग भी पूछ सकता है कब दांडी यात्रा की जो घटना है वो कब हुई थी, तो 1930। भारत की आज़ादी से पहले बहुत सालों से अंग्रेजों ने आम लोगों के नमक बनाने पर रोक लगाई हुई थी। ऊपर से नमक पर भारी टैक्स भी लगा दिया। इस कानून से तो लोग अपने घर के इस्तेमाल के लिए भी नमक नहीं बना सकते थे। भला बताओ नमक जैसी चीज़ के बिना गुजारा कैसे हो? लोगों को मजबूरी में दुकान से महंगा नमक खरीदना पड़ता था। इस बात से लोग बहुत नाराज़ थे। गांधी जी का कहना था जो चीज़ हमें कुदरत ने दी उसे बना, बनाने पर बंदिश कैसी। उन्होंने लोगों के साथ मिलकर अहमदाबाद से डांडी के समुद्र तट तक एक लंबी यात्रा एक लंबी यात्रा की और इस गलत कानून को तोड़ा। जानते हो नमक कैसे बनाया जाता है? समुद्र के पानी को ज़मीन पर क्यारियों में भर दिया जाता है। तेज़ धूप में पानी सूख जाता है और नमक के ढेर वहीं रह जाते हैं। तो दांडी यात्रा 1930, आप इसको याद रखिएगा। कहाँ पे? गुजरात, हाँ, गुजरात में अहमदाबाद। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पे, निम्न में से वह कौन सा ज्वर है जो वो कपकपी के साथ आता है और उसका उपचार सिंकोना पेड़ की छाल से किया जाता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मियादी बुखार, मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू। तो कौन है? मलेरिया है। ऑप्शन बी करेक्ट है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी आपका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो डिटेल दिया गया है, मलेरिया की दवाई। मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबाल कर और छान कर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। तो ये पूछिए कि मलेरिया की दवाई जो है किससे बनाई जाती है, तो सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से चिराव नाच किस राज्य के लोग करते हैं? चिराव नाच बहुत बार पूछा गया आपसे। चिराव नाच झारखंड, मिजोरम, मणिपुर या फिर मेघालय। तो चिराव नाच जो है ये कहाँ का है दोस्तों? मिजोरम का। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य पूछा गया है, तो आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटक। क्या ये तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य है? नहीं। केरल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र नहीं। कर्नाटक, छत्तीसगढ़ नहीं। आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक ये जो है तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। आपका मैप से रिलेटेड एक से दो क्वेश्चन पूछता है तो <coughs> और ये कंफर्म है दोस्तों, मैप से रिलेटेड आपका एक दो क्वेश्चन आना ही आना है।
यहाँ पे देख सकते हैं नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा एक समूह जड़ों का है। चुकंदर, आलू, अदरक, गाजर, हल्दी, अदरक, शकरकंदी, मूली, हल्दी, डी है गाजर, चुकंदर, मूली। तो इसमें से कौन सा जड़ों का ये आपसे पूछा गया है। तो क्या चुकंदर, आलू, अदरक जो है क्या आपका जड़ है क्या? नहीं ना, तो ये आपका तने में आता है, अदरक है, हल्दी है, ये सब। गाजर, हल्दी, हल्दी देखिए अदरक यहाँ पे भी आए तो ये कट जाएगा। शकरकंदी, मूली, हल्दी यहाँ भी ये कट जाएगा। गाजर, चुकंदर, मूली आपका डी ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है दोस्तों, हाउस बोट क्षेत्र में देखा जा सकता है। हाउस बोट जो है किस क्षेत्र में देखा जा सकता है? रेगिस्तान में, या फिर बहुत पानी में, या फिर बहुत बर्फ में, या फिर नन ऑफ this. तो हाउस बोट जो है क्षेत्र में देखा जा सकता है, ये क्वेश्चन आपसे ऑनलाइन एग्जाम में पूछा गया था। तो ये जो है बहुत पानी वाले क्षेत्र में देखा जा सकता है, ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, बंदर, शेर तथा चूहे के घर क्रमशः हैं। बंदर, शेर तथा चूहे के घर क्रमशः हैं। ये जिस तरह से सीरियल वाइज आपके क्वेश्चन में दिया गया उसी तरह आपको अपने आंसर करें, करने हैं। घोंसला, पेड़, गुफा, तो क्या इसमें कोई जो है घोंसले में रहता है? नहीं ना, तो आपका यहीं कट जाएगा। गुफा, बिल एवं पेड़ में तो इसमें देखा जा सकता है, पेड़, गुफा एवं बिल ये भी है, बिल, पेड़ एवं गुफा तो ये भी है। तो देखिए आपको यही चीज़ें कंफ्यूज कर जाएंगी, तो आपको जिस तरह से सीरियल वाइज क्वेश्चन में दिया गया है उसी तरह उसका ऑप्शन में भी देखना है। यहाँ पे भी दिया है गुफा, बिल एवं पेड़, शेर गुफा में भी रहता है, चूहा बिल में रहता है, पेड़ पे बंदर रहता है। तो बहुत से बच्चे इस तरह से लगा के आ जाएंगे, लेकिन ये जिस तरह से सीरियल वाइज क्वेश्चन में दिया है उसी तरह आपको अपने आंसर करने हैं। बंदर कहाँ रहता है? तो बंदर पेड़ पे रहता है। तो सबसे पहले इसमें देखिए पेड़ कहाँ पे है, तो सबसे पहले सी ऑप्शन में दिख रहा है ना, तो पेड़ आपका ये हो जाएगा। शेर गुफा में रहता है, चूहा बिल में रहता है, तो सीरियल वाइज हो गया ना, पेड़, गुफा एवं बिल, बंदर, शेर तथा चूहा, तो आपका ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो आप लोग देख पा रहे होंगे, जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है, जब वह अनेक सुरंगों को पार करता है, ये सुरंगें पर्वतों में हैं, विंध्याचल, अरावली, पश्चिमी घाट, डी पूर्वी घाट। तो ये अनेक सुरंगों को पार करता है, तो ये सुरंगें किस पर्वतों में है? तो ये पश्चिमी घाट में है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आई होप कि आप सभी को अच्छी लगी होगी, और आप सब जितने भी बच्चे देख रहे हैं आप लोग प्लीज़ इस क्लास को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। आपसे यही रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप सभी के कमेंट आते हैं मैम क्लास बहुत अच्छा लगा, आ, सब कुछ जो है यहाँ पे आपका कवर हो जा रहा है। तो आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी दोस्तों, आप जो है अगर मुझे थैंक यू देना चाहते हैं, मेरे लिए थोड़ा सा अभी कुछ करना चाहते हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं करिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप, एफबी ग्रुप, टेलीग्राम, जहाँ जहाँ आप कर सकते हैं करिएगा। तो बस इसी तरह से अपना लव और सपोर्ट बनाए रखिएगा। बाकी जो भी चीज़ें आपको ना समझ में आए, मैप से रिलेटेड भी आपके बहुत से कमेंट आ रहे हैं बच्चों के, क्योंकि मैप से आपके एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ईवीएस में, तो मैं उनको जो है उसकी एक अलग से वीडियो दे दूँगी, आप उस क्लास को देख लीजिएगा। बाकी जहाँ जहाँ आपको लग रहा है कि प्रॉब्लम है, ये नहीं हो पाएगा, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो दोस्तों, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है। बाकी आपका जो मैराथन क्लास है वो पाँच को मिल जाएगा, तो आप उस क्लास को ज़रूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट अपडेट के साथ नई क्लास के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.